हम लोग टॉपिक कल बोले थे आपको करने के लिए CONVERSION TO ISLAM। आप लोग को आज बताए भी थे, थोड़ा सा भेजे भी थे पीडीएफ, आप लोग अगर देखे होंगे तो। मुस्लिम बाय बर्थ और मुस्लिम बाय CONVERSION, ठीक है। A person may be Muslim by birth और थ्रू CONVERSION, दो तरीके से हो सकता है। हम लोग मुस्लिम लॉ पढ़ रहे हैं, मुस्लिम दो तरीके से, या तो बाय बर्थ होगा या बाय CONVERSION होगा। हम लोग CONVERSION वाले का स्टेटस समझने की कोशिश कर रहे थे कि अगर कोई कन्वर्ट होता है वहां पे मैट्रिमोनियल राइट जो होता है, वैवाहिक संबंध जो वहां पे मैट्रिमोनियल राइट्स की हम लोग बात करते हैं, वहां क्या इफेक्ट डालेगा, हम लोग उसके बारे में डिस्कस करना चाह रहे थे। बाकी और कोई इसका ये नहीं है, बाकी तो क्वेश्चंस बता दिए हैं आप लोग, किए भी हैं, इसलिए ये टॉपिक हम लोग जो है इसको पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, CONVERSION TO ISLAM। इसके बाद हम लोग मुस्लिम मैरिज की बात करेंगे हम लोग। तो मुस्लिम बाय बर्थ ये कैसे होता है? तो जनरली हम लोग जानते हैं कि अगर कोई पर्सन, कोई बच्चा, a person whose both the parents were Muslim, अगर उनके माता पिता दोनों मुस्लिम हैं, at the time of his birth, उस बच्चे के जन्म के समय अगर मुस्लिम माता पिता हैं और उस घर में कोई बच्चा पैदा हो रहा है, तो वह बच्चा क्या होगा? As regarded to be a Muslim by birth, वह क्या कहलाएगा? मुस्लिम बाय बर्थ कहलाएगा। ओके, वो क्या कहलाएगा? मुस्लिम बाय बर्थ। ओके, यहां तो, तो कोई दिक्कत नहीं है। और अगर हम लोग इंडिया की बात करें, दोनों क्या है, दोनों अगर पेरेंट्स माता पिता, अगर दोनों माता पिता अगर मुस्लिम है तो बच्चा क्या कहलाया? मुस्लिम कहलाया बाय बर्थ। अगर हम लोग इंडिया के परिप्रेक्ष्य में बात करें कि अगर एक का, किसी बच्चे का एक पेरेंट्स में से कोई एक, या तो माता या तो पिता अगर मुस्लिम है और दूसरा क्या है, नॉन मुस्लिम है, तो वो बच्चा क्या होगा? बताइए, वो बच्चा क्या होगा? किसी बच्चे का जन्म के समय पेरेंट्स में से कोई, माता पिता में से कोई एक मुस्लिम है और दूसरा क्या है, नॉन मुस्लिम है, तो वो बच्चा क्या कहलाएगा?
और माता अगर मुस्लिम हो तो बच्चा मुस्लिम नहीं होगा। नहीं, बिल्कुल गलत कंसेप्ट है ये। हाँ, उसका ब्रॉटअप देखा जाता है कि उसका लालन पालन किस तरीके से हुआ है। ये बार-बार आप लोग को सिखाते हैं, हिंदू लॉ में भी सिखाए हैं, यहां भी बता रहे हैं। हम लोग जब इंडिया के परिप्रेक्ष्य में देखेंगे, द कोर्ट्स हैव, कोर्ट का जो डिसीजन है और उसने जो इंटरप्रेट किया है इस चीज को, वह कहा है that where only one of the parents of a child, माने पेरेंट्स में से कोई एक is a Muslim, the child is regard to be a Muslim, वो बच्चा मुस्लिम होगा। कब? तो कहता only when it is proved that has been brought up as a Muslim, कि अगर वह यह साबित कर दे कि मेरा लालन पालन जो है वह मुस्लिम की तरी-, की तरह हुआ है, मुस्लिम के तरी-, तौर तरीके से हुआ है, तो वह बच्चा मुस्लिम होगा बाय बर्थ। समझे? क्लियर? हाँ, तो ये मत बोलिएगा कि पिता मुस्लिम है तो बच्चा मुस्लिम हो जाएगा। ओके, हाँ, इन जनरल बस सिंपल सा चीजें हैं, याद रखिए आप लोग। इन जनरल अगर बोथ दोनों माता पिता दोनों मुस्लिम है, बच्चा मुस्लिम होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बाय बर्थ के लिए, ठीक। लेकिन अगर एक उसमें से कोई एक मुस्लिम है, दूसरा नॉन मुस्लिम है, हम कोई एक बोल रहे हैं, इसका मतलब कोई एक में पिता ही नहीं, माता ही नहीं, कोई एक अगर मुस्लिम है, दूसरा अगर नॉन मुस्लिम है, तो बच्चा मुस्लिम कहलाएगा। तब कहलाएगा जब वह यह साबित कर दे कि मेरा लालन पालन जो है, मेरा जो ब्रॉटअप हुआ है वह मुस्लिम की तरीके से हुआ है, तो बच्चा मुस्लिम होगा बाय बर्थ। क्लियर निशा? यही पर है, है ना? हाँ, अंशुप्रिया क्लियर? हाँ, अब आइए मुस्लिम बाय conversion. यहां थोड़ा सा हम लोगों को केस स्टडी करना होता है, जो कल भी आप लोग को बताए थे। मुस्लिम बाय conversion तो कहता है कोई भी पर्सन, ठीक है, जिसका कुछ भी रिलीजन रहा हो, any person of any religion who is sound mind, जो स्वस्थ, हम्म, उसको क्या बोलते हैं, मानसिकता का हो, साउंड माइंड हो, and has attained the age of majority, और जो क्या हो गया है, जो मेजोरिटी को प्राप्त कर लिया है, 18 वर्ष का हो गया है। हम इंडिया के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं कि जो साउंड माइंड का हो और मेजोरिटी गेन कर लिया हो, मेजोरिटी प्राप्त कर लिया हो, वह किसी भी धर्म का हो तो वह क्या हो सकता है, मुस्लिम में कन्वर्ट हो सकता है।
Can become the followers of Islam after renouncing original religion. अपने धर्म को छोड़कर वह islam कबूल कर सकता है, islam धर्म को वह अपना सकता है। तो किसी दूसरे धर्म का लोग, किसी दूसरे धर्म का पर्सन, ठीक है ना, अगर वह साउंड माइंड है और मेजर है तो वह बाय conversion क्या हो सकता है, वह islam अगर कबूल कर ले तो वह फिर मुस्लिम हो सकता है। क्लियर? ठीक। अब इसका दो तरीका दिया हुआ है, आप लोगों को बोले थे पढ़ने के लिए, इसको दो वे से काम करता है ये। अपना धर्म को छोड़ के दूसरे धर्म में कन्वर्ट हो जाना, मुस्लिम की बात हम लोग कर रहे हैं, कहता है कि इसका दो तरीका है। तो सबसे पहला तरीका क्या है कि अगर वह पब्लिकली क्या कर ले, डिक्लेयर कर दे। A person may publicly declare that he is renounce his original religion and now professing Islam and believe that there is one God. अगर वह पब्लिकली इस बात को डिक्लेरेशन दे दे, डिक्लेयर कर दे कि हम मुस्लिम धर्म को अपना रहे हैं, मेरी आस्था islam में है, अब हम अब से islam धर्म को मानेंगे और हम एक गॉड में बिलीव करेंगे, allah में बिलीव करेंगे, उनके बताए रास्ते पर चलेंगे। एक तो यह तरीका है। दूसरा तरीका क्या है? तो कहता है दूसरा तरीका है कि अगर वह क्या करे, मस्जिद जाए और वहां पे where the imam may ask him to read a, उसको फिर कलमा पढ़ाया जाता है। जो मुस्लिम बच्चे होंगे वो जानते होंगे कलमा पढ़ना, ठीक है, कलमा पढ़ते हैं ना निशा? हाँ हाँ, तो वहां पे जाएगा, मस्जिद में जाएगा, वहां उसको जो है इमाम साहब हैं वो उसको कलमा पढ़ाएंगे, कलमा का रिसाइट करवाएंगे उसको, एक उसका मुस्लिम नेम दिया जाएगा, and give him a Muslim name, ठीक है। और उसके बाद जो ये प्रोसेस है, इस प्रोसेस को करने के बाद क्या हो जाएगा, वह मुस्लिम हो जाएगा। तो ये दो तरीका बताया गया है कि कोई भी कन्वर्ट हो सकता है मुस्लिम में। कोई नॉन मुस्लिम को अगर कन्वर्ट करना हो तो ये इन दो तरीकों से क्या कर सकता है, अपने आप को कन्वर्ट कर सकता है। क्लियर? हाँ, अब यहां तक कोई समस्या नहीं है हमारे पास। अब हम लॉ की दृष्टिकोण से बात करेंगे तो यहां तक जो बाय बर्थ है या बाय conversion है कोई समस्या नहीं है। समस्या क्या होता है मुस्लिम लॉ के एप्लीकेशंस पे कि अगर कोई, ठीक है ना, और जनरली जो डिस्प्यूट कहां पे अराइज होता है? डिस्प्यूट होता है मैरिज को लेके, मैरिज को लेके, शादी को लेकर कि क्या किया, धर्म परिवर्तन किया और उसने शादी कर ली। अब वहां पे, वहां पे दिमाग लगाना होता है कि क्या मुस्लिम लॉ अप्लीकेबल होगा या नहीं होगा। ओके, तो यहां पे समस्या हमारा, हम लोग को उत्पन्न होता है। हम एक दो केस रीड करेंगे अभी, आप लोग को बोले भी थे कल पढ़ने के लिए केस, आप लोग को टाइम नहीं मिला होगा, आप लोग बहुत व्यस्त हैं, ठीक है ना। Convert, conversion to Islam and marital rights, कोई कन्वर्ट होता है मुस्लिम में और उसके बाद मैरिटल राइट्स पे क्या इफेक्ट पड़ता है, इसका हम लोग जिक्र करेंगे। दो चीजों का ख्याल रखना है हम लोगों को, ठीक है। क्या ख्याल रखना है कि दो, दो पॉइंट पर जिक्र हम लोग बात करते हैं। एक तो बात करते हैं कि ऐसे कोई कंट्री जहां पे मुस्लिम लॉ अप्लीकेबल है, in a country subject to Muslim law, okay, एक तो इस चीज पर डिस्कस करते हैं। दूसरा हम लोग करते हैं जहां पे मुस्लिम लॉ जो है अप्लीकेबल नहीं है, ऐसा देश जिसमें कि मुस्लिम लॉ जो है लॉ ऑफ द लैंड नहीं है, ठीक है ना। अगर कोई conversion, कोई आदमी कन्वर्ट हो रहा है और किसी ऐसे देश में हो रहा है जिसमें कि मुस्लिम विधि के अधीन है, मुस्लिम लॉ के का सब्जेक्ट है वो, ऐसे देश में कोई आदमी कन्वर्ट हो रहा है, एक तो ये तरीका हो, मतलब एक वहां पे अलग देखें, देखेंगे हम लोग। दूसरा हम लोग बात करेंगे कि वह ऐसे देश में कन्वर्ट हुआ है जिस देश में जो है लॉ ऑफ द लैंड नहीं है, मुस्लिम लॉ जो है वो लॉ ऑफ द लैंड नहीं है। क्लियर? तो अब हम लोग कुछ कुछ केस देखते हैं और आप लोग केस पढ़े भी होंगे, बहुत सारा केस, कुछ कुछ केस। एक स्किनर वर्सेस ऑर्ड का केस है जो कल आपको जिक्र भी किए थे, स्किनर वर्सेस ऑर्ड। हम इस केस को पढ़ते हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। क्या हुआ था केस का फैक्ट हम बता देते हैं, केस में हुआ क्या था। इसका केस का फैक्ट नहीं दिया होगा, सरला मुदगल का जिक्र आया होगा, सरला मुदगल का फैक्ट पढ़ेंगे हम, ठीक है ना। एक हम स्निकर वर्सेस आर्ट का केस पढ़ देते हैं, वो देख लीजिएगा पहले आप लोग। इस, एक, इसमें हेलन स्किनर नाम का कोई है जो कि क्या किया, according married according to Christian rites and George Skinner who died in the life time of Helen, ठीक है ना। हेलेन नाम की एक महिला है जिसकी शादी जॉर्ज स्किनर से हुई और हेलन के जीवित रहते ही क्या हुआ, स्किनर नाम का वो जो क्या नाम है उसका जो हस्बैंड था वो जॉर्ज, वो एक्सपायर कर गया, मर गया, ठीक, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद thereafter Helen cohabited with John Thomas who was married to a Christian wife.
ओके, अब इसने क्या किया, ध्यान सुनिएगा, यहां सुन, बड़ा अच्छा चीज दे रखा है। हेलन नाम की आपके बुक में होगा भी, देखिएगा, बड़ा अच्छा केस है यह। हेलन नाम की एक महिला थी, इसने जॉर्ज नाम के एक लड़के से शादी की, बाद में जॉर्ज की मृत्यु हो जाती है। अब हेलन क्या करती है, एक दूसरे क्रिश्चियन जिसका कि नाम थॉमस था, जॉन थॉमस, उससे शादी करता है। और जॉन थॉमस जो है वह पहले से ही शादीशुदा रहता है किसी क्रिश्चियन महिला से, ठीक है, उसके साथ शादी कर लेता है। अब, अब क्या हुआ, अब तो हेलन सोची, ठीक है ना, कि दो शादी तो कर नहीं सकता है, क्रिश्चियन लॉ में भी है दो शादी तो अवैध हो जाएगा। इसको वैध करने के लिए क्या किया उसने, इसको लीगलाइज करने के लिए दोनों ने क्या किया, अपना धर्म परिवर्तन कर लिया। In order to legalize, legalize their union, Helen and John both got themselves converted into Islam. However, their conversion was not held to be bona fide. Their lordship of the Privy Council held that the conversion was a pretended conversion for the purpose of bigamy, which was not permissible under law. ये केस था, ठीक है ना, कि कोर्ट कहा, प्रिवी काउंसिल कहा इसमें कि चूंकि दोनों ने जो धर्म परिवर्तन किया तो इस मकसद से नहीं किया कि धर्म में उसकी आस्था थी। ध्यान समझिएगा बात को, हम जो प-, पढ़ रहे हैं conversion जो होना चाहिए वह बोनाफाइड conversion होना चाहिए। केवल विवाह के उद्देश्य से, विवाह को लीगलाइज करने के लिए हम ज्यादा शादी कर सकते हैं एक से, बाइगेमी से खुद को बचाने के लिए अगर कोई conversion कर रहा है तो उसको कोर्ट जो है क्या कहता है कि उसको इनवैलिड कर देता है, उस पर बाइगेमी अगर लॉ है तो बाइगेमी अप्लीकेबल होगा। ठीक है, क्लियर? ये केस में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, केस समझ में आ गया सबको? हाँ, एक इसी तरह का केस आप लोग हिंदू लॉ में पढ़े होंगे, सरला मुदगल पढ़े थे, Sarla Mudgal versus Union of India. ये केस तो आप लोग लिख लीजिए केस को, बहुत लीडिंग केस है यह, Sarla Mudgal versus Union of India. एक ये केस था, एक लिली थॉमस का केस था, Lily Thomas versus Union of India. दोनों केस आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। हम सरला मुदगल का फैक्ट पढ़ देते हैं। एक मीना माथुर की लेडी थी, उसने जितेंद्र माथुर के नाम के एक मतलब मेल से क्या उसने क्या कि 1978 में, 1978 में शादी किया।
In the present case one Meena Mathur was married to Jitendra Mathur in 1978. Three children were born. इनसे इनको तीन बच्चे हुए out of the wedlock. In early 1998 the petitioner was shocked to learn that her husband was solemnized second marriage. तीन बच्चे हुए, 1978 में शादी हुआ, ठीक है ना, तीन बच्चे हुए। उसके बाद 1998 की एक घटना है, उन्नीस सौ अंठानवे की घटना है, जब उस लड़की को पता चला, महिला को पता चला कि मेरा हस्बैंड क्या किया है, दूसरी शादी कर लिया है, सेकंड मैरिज विथ वन, उसका नाम था सुनीता नरूला, फातिमा नाम था उसका, फातिमा। उसके साथ उसने क्या कर ली, शादी कर ली, ठीक है ना। और शादी कब कर ली, उसने क्या किया, अपना धर्म परिवर्तन कर लिया। The marriage was solemnized after they converted themselves to Islam and adopted Muslim religion. बहुत अच्छा केस है ये सरला मुदगल का, लीडिंग केस है, अभी तक इसको रीड किया जाता है। ओके, यही इसका कहानी का फैक्ट, मतलब इस केस का फैक्ट है। अब सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट देखिए। The Supreme Court was held that the second marriage of a Hindu husband after conversion to Islam without having his first marriage dissolved under law would be invalid. बिना पहली शादी के वो तलाक, बिना पहली शादी के तलाक लिए हुए, डिजॉल्व किए हुए अगर कोई दूसरी शादी करता है तो उस पर बैगेमी लगता है, वह शादी सेकेंड मैरिज इनवैलिड हो जाता है। Okay, the second marriage would have void in terms of the provision of section 494 IPC and the apostate husband would be guilty of the offense under section 494 of the IPC. यानी इस पर बाइगेमी का चार्ज लगता है। क्लियर? सरला मतलब केस याद रहेगा आपको। यानी कि देखिए बड़ा अच्छा चीज है ये। conversion का उद्देश्य जो है कभी भी शादी को लीगलाइज करने के लिए, बाइगेमी से बचने के लिए नहीं होना चाहिए। ओके, एक तीसरा केस है, सेम केस, केस का नाम याद रखिएगा, बहुत लीडिंग केस है, सब जगह काम आएगा आपको। Lily Thomas, Lily Thomas versus Union of India.
हम केस को पढ़ भी देते हैं, बड़ा अच्छा केस है, बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा केस वगैरह सब है। The Supreme Court has observed that if a Hindu wife file a complaint for the offence of bigamy under section 494 IPC on the ground that during the subsistence of the marriage her husband had married a second wife under some other religion, after converting to that religion, the offense of bigamy plead by her would have to be investigated and tried in accordance with the provision of the Hindu Marriage Act. Since under Hindu Marriage Act, a bigamous marriage is prohibited and has been constituted an offense under section 17 of the Hindu Marriage, ठीक है, um, the act. Any marriage solemnized by the husband during the sub-, uh, substance of that marriage in spite of the conversion of another religion would be an offense under section 17 of Hindu Marriage Act. Read with section 494 IPC. Change of religion does not dissolve the marriage performed under the Hindu Marriage Act between two Hindus. अब देखिए कितना अच्छा एक बात और कहा जा, कहा है कि अगर आप धर्म परिवर्तन करते हैं, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, अगर आप धर्म परिवर्तन करते हैं, बहुत लोग पूछता भी ये सवाल, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, बड़ा एकदम स्ट्रिक्टली जवाब इसका होना चाहिए। धर्म परिवर्तन किसी भी शादी को ऑटोमेटिक डिजॉल्व नहीं करता है। अगर कोई आदमी अपना धर्म परिवर्तन कर लेता है तो उसकी जो शादी है, जो जिससे वो शादी किया हुआ है, ये ऑटोमेटिक डिजॉल्व नहीं होता है। बात समझ गए मेरी बात को, इस बात को? हाँ हाँ, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यही चीज तो सभी समझा रहे हैं। आपका कन, आपका, आपका conversion जो है, ठीक है ना, इस शादी को डिजॉल्व नहीं करता है। तो आपको बाय लॉ क्या करना पड़ेगा, पहले इस मैरिज को डिजॉल्व करना पड़ेगा, समझे? इस मैरिज, तब तो फिर बहुत सोचिए कि कितनी बड़ी समस्या आप वाली बात कर रहे हैं, तब तो आप, ठीक है ना, कहीं, क-, नहीं, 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 कहां, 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 इसी कंट्राडिक्शन के लिए तो इतना चीज पढ़ा रहे हैं, कहीं कोई कंट्राडिक्शन नहीं है, एकदम क्लियर है। इसी कंट्राडिक्शन आप जो बात कर रहे हैं <coughs> उसी पर तो सुप्रीम कोर्ट का इतना जजमेंट है कि ऑटोमेटिक डिजॉल्व नहीं होगा लॉ, क्योंकि अकॉर्डिंग टू अगर कोई आदमी हिंदू है, ठीक है ना, उसकी हिंदू वाइफ है और यह धर्म परिवर्तन कर रहा है, तो ग्राउंड जो होगा इस वाइफ का, वाइफ पिटिशनर होगी वहां पे, तो ये ग्राउंड इसका होगा मैरिज को डिजॉल्व करने का, ठीक। या अगर ये डिजॉल्व करता है मैरिज को तब ये जाकर दूसरी शादी कर सकता है, अदरवाइज यह बाइगेमस का सूट फाइल कर सकती है।
समझे? इसी चीज को सुप्रीम कोर्ट तो कह रहा है, समझा रहा है इसी चीज को, इसी का तो इंटरप्रिटेशन है, एकदम क्लियर है, इसमें कहीं कोई इफ बट नहीं है। मैरिज कभी भी ऑटोमेटिक डिजॉल्व नहीं होता धर्म परिवर्तन से, ठीक है, इंटरप्रिटेशन है, क्या दिक्कत है इसमें? लॉ तो कह रहे हैं आपको, हाँ लॉ तो कह रहे हैं आपको, सुप्रीम कोर्ट इंटरप्रिटेशन का, सुप्रीम कोर्ट का इंटरप्रिटेशन ही तो लॉ है। यही तो सरला मुदगल में और लिली थॉमस में कहा कि पर्पज शादी करना, पर्पज जो है, या किसी मैरिज को आप जो है डिजॉल्व कर रहे हैं इस ग्राउंड को, ये ग्राउंड नहीं बनेगा आपका, आप पर सेक्शन 494 लगेगा आईपीसी का। तो जो हमारा नियम है, ठीक है ना, नियम क्या है कि आप पहला मैरिज को डिजॉल्व कीजिए, ठीक। और इसमें एक दो केस और अगर आप पढ़िएगा, इसमें एक चीज बड़ा अच्छा चीज कहा गया है कि उसमें कहा भी गया है कि पति क्या कहा, पत्नी को कह रहा है कि तुम भी धर्म परिवर्तन कर लो मेरे साथ, ठीक है ना, हम मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट हो रहे हैं, तुम धर्म परिवर्तन कर लो। तो अब मुस्लिम, इसके पास ऑप्शन है, पत्नी के पास ऑप्शन है कि या तो कन्वर्ट हो जाए या फिर ऑप्शन है कि इस मैरिज को डिजॉल्व कर ले। बात समझ रहे हैं? हाँ, तो, तो इसका तो कंटेंशन भी है इस केस में, इस, हाँ हाँ बिल्कुल, तब तो कोई दिक्कत नहीं, तो कंटेंशन है इसमें, सुप्रीम कोर्ट का यही कंटेंशन था, इस आदमी का यही कंटेंशन था कि according to Islam, according to Muslim law हम एक से ज्यादा शादी कर सकते हैं, ठीक है। और मेरी वाइफ जो है, ठीक है ना, जो कि हिंदू है, अपना धर्म परिवर्तन नहीं करना चाहती है, तो वो मेरे साथ रह सकती है। लेकिन पत्नी यहां पे कह रही है कि ये बाइगमस का सूट फाइल करेंगे हम, तो जब पत्नी बाइगमस का सूट फाइल करेगा तब तो ऑप्शन नहीं है इसके पास ना, तब तो आप क्या करें, मैरिज को डिजॉल्व करें। मैरिज में रहते हुए आप जो है वो दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं। बात समझ रहे हैं? सुप्रीम कोर्ट इसी चीज को कह रहा है कि अगर यह धर्म परिवर्तन अपना नहीं कर रही है, ठीक है ना, तो फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट बन सकता है इसके साथ कि आप इसके साथ रह सकते हैं, अदरवाइज नहीं रह सकते हैं। आपको मैरिज डिजॉल्व करना पड़ेगा, फिर जाके आप दूसरी शादी करें। कहीं कंट्रैक्शन नहीं है लॉ में कहीं भी। तब तो फिर बात, तब तो मैरिज कॉन्ट्रैक्ट चार शादी कर सकता कोई तो, हाँ बिल्कुल, तब क्या दिक्कत है? एक केस हम पर भी देते हैं ना, एक केस हम पर भी देते हैं आपके पास, रुक जाइए एक मिनट, हम्म, सुनिए, हाँ तो तब, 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 तब नहीं, तब नहीं कीजिए तो मत कीजिए ना, तब तो आप डिजॉल्व कीजिए मैरिज को, तब तो हस्बैंड चला जाएगा कोर्ट में, मैरिज, मैरिज को डिजॉल्व करेगा, पत्नी तो कहेगी कि दूसरी शादी मत कीजिए। अच्छा एक, हाँ तो इन जनरल हिंदू लॉ में क्या हिंदू दो विवाह नहीं हो, नहीं करता था? एक बात बताइए तो, हिंदू में दो विवाह नहीं होता है?
नहीं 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 नहीं, बाय लॉ नहीं, तो बाइगेमी का में कौन जा सकता है? बाइगेमी का आरोप कौन लगाता है? पड़ोसी लगा सकता है बाइगेमी का? महिला लगाएगी तो महिला नहीं, तो महिला, आप भी तो, आप तो वही बात कर रहे हैं कि नहीं गई तो फिर नहीं गई। हिंदू महिला भी नहीं जाएगी तो नहीं जाए, नहीं लगेगा। एक हिंदू दोस्त, हाँ तो पत्नी, हाँ पत्नी जाएगी, जाएगी तो बाइगेमस लगाएगा ना, तो पति को, पति के पास क्या ऑप्शन है? वो डिजॉल्व करेगा शादी को, पहले पहले शादी डिजॉल्व करे तब दूसरी शादी करे, समझे? नहीं तो बाइगेमस लगेगा, 494 लगेगा। The conversion of Hindu wife, सुन लीजिए, to Islam does not ipso facto dissolve her marriage with her husband. She cannot enter into a valid contract of marriages with any other person during the lifetime of her husband. And if she goes through a ceremony of marriage after conversion to Islam, she will be guilty of bigamy under section 494 IPC. आप जो कह रहे हैं वो सिंपल सा चीज है। अब ध्यान, अब थोड़ा सा बात को उलट दीजिए। एक लड़की क्या करे, एक हिंदू लड़की है और एक हिंदू मेल है, दोनों शादी किया, लड़की धर्म परिवर्तन कर ली, मुस्लिम में कन्वर्ट हो गई, तो आपके हिसाब से यह शादी तो डिजॉल्व हो गया, तब तो यह किसी मुस्लिम महिला, मुस्लिम पुरुष से शादी कर सकती है। राहुल अब बताइए जरा। हाँ, बिना शादी को डिजॉल्व किए हुए एक लड़की, हिंदू लड़की जिसकी शादी ऑलरेडी हो चुकी थी एक हिंदू लड़के से, वह अपना धर्म परिवर्तन कर लेती है और किस, किसी भी मुस्लिम लड़के से जो ऑलरेडी शादीशुदा नहीं है, क्योंकि महिला दो शादी नहीं कर सकती है, मुस्लिम महिला भी दो शादी नहीं कर सकती है, ये ध्यान रखिएगा। तो वो अपना धर्म परिवर्तन कर ली मुस्लिम में और किसी मुस्लिम से वो शादी कर ली, तो क्या यह जो शादी है हिंदू का साथ जो शादी किया ऑटोमेटिक डिजॉल्व हो जाएगा? हाँ, तो फिर आप तो यही चीज तो है, यही चीज तो बता रहे हैं आपको कि यह पुरुष पे लागू है तो महिला पे भी लागू है। महिला भी ऐसा नहीं कर सकती है कि अपना धर्म परिवर्तन करके किसी मुस्लिम लड़के से शादी कर ले, समझे राहुल? हम्म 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 नहीं नहीं, इससे ये नहीं होता है, तब तो फिर आप फंडामेंटल राइट नहीं पढ़े, तो इसका मतलब सही से आप किसी को अपने साथ बांधे रख सकते हैं, तब तो इसका मतलब आप कॉन्स्टिट्यूशन नहीं पढ़े। तब अगर आप ये बात कह रहे हैं, नहीं नहीं नहीं, नहीं सुन लीजिए राहुल, तो पहले इतना से धैर्य से रखे, सुन लीजिए मेरी बात को। हम, मेरी शादी, ठीक है ना, किसी के साथ हुई, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को। हम, अच्छा, हम उसको रोज मारते हैं, अब ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, कोई हमसे तलाक लेना चाहता है, कोई हमसे जो है डाइवोर्स लेना चाहता है, हम देना नहीं चाहते हैं, उसका जो भी ग्राउंड रहे। तो आप तो यही बात करें कि नहीं हम तुमको डाइवोर्स नहीं देंगे और तुम दूसरी शादी भी नहीं कर सकते हो, अब सुख में रहो कि दुख में रहो, तुमको मेरे साथ ही रहना पड़ेगा। ये जो जबरदस्ती है, तो ये क्या फंडामेंटल राइट का हनन नहीं है? हाँ, तो ये कैसे बोल दिए आप ये बात? हम इंडिपेंडेंट हर एक आदमी को नहीं, मैरिज जो है हिंदू, चाहे हिंदू मैरिज हो मुस्लिम मैरिज हो, किसी के साथ रहने का जो अपना ये चीज है, तो ये तो हमारा फंडामेंटल राइट्स के अंदर ही कवर ना है कि हमको साथ में रहना है। दो लोग आपस में साथ रहेंगे, दोनों का अपना राइट्स है, लेकिन हम किसी को जबरदस्ती बांध कर नहीं रख सकते हैं। अगर किसी को जाना है, ठीक है ना, तो जो ग्राउंड्स है, ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, हाँ, अब वहीं पे कोर्ट का जो डिसीजन आता है कि हमको शादी को बचाए रखना भी है, तो कोर्ट उसके लिए क्या क्या है, हिंदू मैरिज एक्ट के हिसाब से ग्राउंड्स तय कर दिया कि इस ग्राउंड पे आप हमसे डाइवोर्स ले सकते हैं, लेकिन उस ग्राउंड को छोड़कर और भी ग्राउंड्स है जिस पर आप डाइवोर्स ले सकते हैं और आप रोक नहीं सकते हैं किसी को, यह भी याद रखिए। तो अगर कोई आदमी धर्म परिवर्तन कर ले मुस्लिम में और वो दूसरी शादी कर ले, ठीक है ना, और वह कहे कि हम हिंदू वाइफ को भी रहें, तो आप पढ़े होंगे अकॉर्डिंग टू हिंदू लॉ यह आता है किस चीज के अंदर आता है, बताइए जरा, कोई पढ़े हैं तरीके से अगर तो मेंटल क्रुएल्टी पढ़े हुए हैं, दस्ताने वर्सेस दस्ताने का केस, हाँ, तो, तो इस ग्राउंड पे तो डाइवोर्स ले सकता है, ले सकती है, ले सकता है, जो भी है, क्रुएल्टी, मेंटल क्रुएल्टी है ये। तो अब क्या हुआ कि अब यहां पत्नी तोड़ना चाहती है कि भाई दूसरी शादी कर सकते हैं, तो मेंटल क्रुएल्टी, आप, आप, आप क्या किए, उसको मेंटेनेंस देने के इरादे से क्या किए, उसको आप अपना धर्म परिवर्तन कर लिए। सोचिए कि कितना गलत प्रैक्टिसेस शुरू हो जाएगा। ये सोचिए जरा कि अगर सुप्रीम कोर्ट का ये इंटरप्रिटेशन नहीं होता या ये इंटरप्रिटेशन इतना लॉ नहीं होता तो कितना गलत, गलत, ए, मतलब क्या होता, प्रैक्टिसेस शुरू हो जाता, नहीं प्रैक्टिस गलत शुरू हो जाता। हाँ, मेंटेनेंस जाता है, अब तीन तीन बच्चे हैं, उस केस को देखिए, उसका बच्चे का मेंटेनेंस है, ठीक है ना, उसके बाद प्रॉपर्टी किसको जाएगा, सोचिए कि कितना दिक्कत आ जाएगा।
एक केस हम आपको अभी मेरे पास होगा, एक केस हम पढ़ देते हैं आप लोग, बड़ा अच्छा केस वगैरह सब है इसमें, आप लोग पढ़े बुक को नहीं है, हम्म, इस केस को पढ़िएगा आप लोग, बहुत अच्छा था, जो बात आपके दिमाग में आ रही है सारा चीज लिखा हुआ है। हम्म। एक ये अहमद बख्श वर्सेस श्रीमती नत्थू का एक केस है। It was held that the marriage between a Hindu couple does not stand dissolve automatically after a fixed period on the conversion of a Hindu wife to Islam. ठीक, तो बात जिक्र कर ही दिए हैं। एक राम कुमारी का भी केस है। Hindu married women embrace Islam in their belief that the conversion to Islam would ipso facto dissolve her marriage with her Hindu husband. After conversion she married again with a Muslim. जो भी जस्ट जो सिचुएशन बताए थे यही केस है, ठीक है ना। She was prosecuted for bigamy and convicted. यही जिक्र भी कर भी रहे थे। एक हिंदू महिला किया कि अपना धर्म परिवर्तन कर ली, उसकी शादी हो चुकी थी, धर्म परिवर्तन कर ली और धर्म परिवर्तन करके किसी मुस्लिम लड़के से उसने शादी कर ली। कोर्ट उसको प्रोसिक्यूटेड किया गया, कोर्ट उस-, कोर्ट उसको क्या क्या बाइगेमी के केस में उसको सजा दिया कोर्ट, ठीक है। It however stand dissolve on the death of the husband. After the death of such husband she becomes free to marry to a Muslim husband. हाँ, वहीं पे फिर साफ साफ क्लियर किया है कि अगर हस्बैंड की मृत्यु हो जाती है, ठीक है ना, अगर हस्बैंड की हिंदू हस्बैंड है उसका और उसकी मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने के बाद जो लड़की है वो फ्री है किसी मुस्लिम लड़के से शादी करने के लिए, कहीं दिक्कत नहीं है। एक बड़ा अच्छा केस है कलकत्ता हाई कोर्ट का, वो भी देख लीजिएगा आप लोग, आप लोग को पेज में बता दिए थे, केस भरा हुआ है। The Calcutta High Court has held that where an Indian Christian domicile in India, एक इंडियन क्रिश्चियन था जो कि भारतीय भारत का था, and married to an Indian Christian girl who also in domicile in India, एक क्रिश्चियन लड़की से शादी करता है, दोनों डोमिसाइल इंडिया का था, ठीक है। Embraces the Islamic faith, he may enter into a valid contract to marriage with a Mohammedan woman. लड़का क्या किया, जो क्रिश्चियन लड़का था उसने क्या किया, किसी मुस्लिम महिला से शादी कर लिया। The the first marriage with the Christian wife subsist on the conversion of a Christian to Islam. His marriage with the Christian wife is not dissolved because under Muslim law, marriage of Muslim male with a Christian female who is Kitabia is permitted. देखिए यहाँ पे क्या उसमें क्या क्या है कि कहता है कि वो जो है क्रिश्चियन महिला के साथ जो शादी है उसको क्या किया गया, डिजॉल्व करने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं था? क्योंकि उसका मैरिज जो है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू मुस्लिम लॉ अगर क्रिश्चियन फीमेल है जो कि किताबिया है उसके साथ परमिशन देता है शादी करने का। किताबिया जानते हैं ना, किताबिया किसको बोलते हैं बताइए थोड़ा। निशा, होली बुक से जो रूल होता है, बाइबल से रूल होता है क्रिश्चियन, हाँ उसी सेंस में ना वही चीज है ही निशा। किताबिया बोलते हैं जो होली बुक से रूल होता है, बाइबल से रूल होता है। क्रिश्चियन लॉ जो है वो बाइबल रूल से होता है। तो मुस्लिम लॉ के हिसाब से कोई मुस्लिम जो कि-, किताबिया है, कोई भी किताबिया, चाहे क्रिश्चियन हो या कोई और कोई किताबिया हो, ठीक है ना, हिंदू लॉ किताबिया नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो किसी भी किताबिया से शादी करने के लिए परमिशन देता है, वो वैलिड होता है, वहां पे बाइगेमी का बात नहीं हो सकता है। ओके राहुल, मुस्लिम लॉ देता है कोई मुस्लिम मेल किसी किताबिया वुमेन से शादी कर सकता है, ठीक है ना। एक मुस्लिम मेल को, मुस्लिम फीमेल को नहीं, मुस्लिम मेल को यह राइट है कि वह किसी मुस्लिम, मतलब किसी किताबिया फीमेल से, क्रिश्चियन जो है किताबिया है, ठीक है ना, उसके साथ शादी को वह वैलिड मानता है, ठीक है। बहुत सारा केस है, एक दो केस हम उतना नहीं अभी पढ़ पाएंगे, बहुत सारा इसमें केस है। हम्म, देखिएगा आप लोग, केस हम बता भी दिए हैं, दो चार केस पढ़िएगा, इतना एक दो और केस है इसमें, इतना आप लोग देखिएगा फिलहाल, इस पेज को पढ़िएगा आप लोग, ठीक है।